दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को Civil Joint में। हमारी जो art and culture की सीरीज चल रही थी उसी को कंटिन्यू करेंगे हम इस लेक्चर में। हम इसमें हैंडीक्राफ्ट जो हमारा टॉपिक चल रहा था उसी को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने हैंडीक्राफ्ट ऑन ग्लासवेयर, जो ग्लास के सारे हैंडीक्राफ्ट होते हैं वो कंप्लीट कर रहे थे। इस लेक्चर में हम देखेंगे हैंडीक्राफ्ट ऑन क्लॉथ, जो क्लॉथ में हैंडीक्राफ्ट होते हैं वो देखेंगे, ठीक है। इस लेक्चर में देखेंगे, फिर और भी है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो इसमें हम देखेंगे Bandhej, Laharia, Ikat, Kalamkari, Batik और Jamdani. ये सारे हैंडीक्राफ्ट है जो कि क्लॉथ पे होते हैं, कपड़े पे होते हैं, ठीक है। इसको देखेंगे हम वन बाय वन। इसकी पीडीएफ हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में है। हैंडीक्राफ्ट एंड क्लॉथ, सबसे पहले है Bandhani या फिर Bandhej, इसको टाई एंड डाई भी कहा जाता है इंग्लिश के अंदर। अच्छा ये देखिए आप, सबसे पहले इमेज देखिए, इमेज के अंदर एक क्लॉथ है और उसमें क्लॉथ को एक तरफ से पकड़ के उसके ऊपर पॉलीथीन लगा के रबर से बांध दिया गया है, ठीक है। ऐसे उनमें ऐसी गांठें बना दी गई है, ठीक है। इससे क्या होगा, फिर इस क्लॉथ को एक कलर के अंदर डुबाया जाएगा और कलर के अंदर डुबाने के बाद जब इसको बाहर निकालेंगे तो जिस कलर में भी होगा, जैसे सपोज करो वाइट था और रेड में डुबाने के बाद बाहर निकला, उसके बाद क्या होगा, ये जो गांठे हैं, ठीक है, जिन ये नोट्स है, इसको खोल दिया जाएगा। उसके बाद ऐसा कलर निकलेगा, ठीक है। इसमें येलो है, ये वाइट कलर का था तो वाइट निकलेगा, ऐसे ये कलर निकल के आता है बाहर, ठीक है। इधर भी छोटी छोटी बांधी गई होगी, ठीक है। ये अलग अलग क्लॉथ है इसलिए अलग लग रहा है। तो ऐसे होता है, क्या करते हैं कि बांध देते हैं, फिर बांधने के बाद कलर में डुबा देते हैं और जिस पूरे में कलर हो जाता है और जो बंधा हुआ पोर्शन होता है क्लॉथ का वो अनकलर्ड रहता है, तो एक नया पैटर्न बन जाता है। इसी को कहते हैं Bandhej, ठीक है। बांध के बनाई हुई कला है ये, ठीक है। ये राजस्थान और गुजरात में होती है और आंध्र प्रदेश तमिलनाडु में भी होती है। मेनली जो होती है राजस्थान और गुजरात में होती है, ये वहाँ की कला है, ठीक है। इसको resist dyeing process भी कहा जाता है। रेजिस्ट मतलब रोकना, ठीक है। एक तरीके से कलर को रोक के डाई किया जाता है। इस पोर्शन को रेजिस्ट कर दिया और डाई कर दिया, ठीक है। तो ये होता है Bandhej. नेक्स्ट है Laharia. ये भी टाई एंड डाई कला है, हैंडीक्राफ्ट है ये भी। इसमें भी टाई और डाई किया जाता है, पर अलग तरीके से बांधा जाता है और अलग तरीके से इसमें पैटर्न आता है, रिपल या वेव लाइक पैटर्न आता है, ठीक है। जैसे कि आप इस, इसमें देख सकते हैं ये वेव्स है, ठीक है, ये वेव्स आ रखी है कलर इसके अंदर। तो इसमें क्या करते हैं, जो क्लॉथ होता है उसको डायगोनली, रोल्ड डायगोनली, ठीक है, रोल करते हैं डायगोनली, मतलब एक कोने, जैसे सपोज करो ये स्क्वायर में है तो ये हो गया डायगोनली, ठीक है। तो इसको डायगोनली रोल करा जाएगा और फिर बीच बीच में जहाँ इनको सही लगता है पैटर्न के हिसाब से बांध देंगे रिक्वायर्ड इंटरने इंटरवेल्स में, ठीक है, बीच बीच में वहाँ पर बांध दिया जाता है। उस बंधे हुए पोर्शन में क्या होता है, जब ये कलर में डुबाया जाता है तो कलर नहीं एब्जॉर्ब होता कपड़े में, तो ऐसी पैटर्न बन जाता है, ठीक है, इस टाइप का पैटर्न बनता है। तो Laharia साड़ी और Laharia तरह के दुपट्टे वगैरह बहुत ज़्यादा चलते हैं, ठीक है। यूजली कहाँ होता है, जयपुर और जोधपुर में, ये आपको याद रखना है। Laharia जयपुर और जोधपुर में होता है और कॉटन और सिल्क के कपड़े पे किया जाता है ये Laharia, ठीक है गाइस। नेक्स्ट देखते हैं Ikat. ये भी resist dyeing मेथड है, टाई एंड डाई प्रोसेस है ये भी, ठीक है, किसकी तरह, Laharia और Bandhej की तरह ही। पर इसमें फ़र्क क्या है, फ़र्क देखिए गाइज, ये देखिए इमेज देखिए आप, इसमें क्या होता है, जो कपड़े का थ्रेड होता है जिसको यार्न कहते हैं हम, ठीक है, यार्न, उसी में ही उसी को बाँध दिया जाता है, किससे, धागे से। देखिए ये देखिए यार्न के जो बहुत सारे यार्न एक साथ बाँध रखे हैं और उनको बीच बीच में धागे से बाँध रहे हैं। ये देखिए ये धागे से बांधा जा रहा है, ये देखिए यहाँ पर धागे से बांधा जा रहा है। फिर क्या करेगा, यार्न को कलर में डुबाया जाएगा और उसके बाद कपड़ा बनाया जाएगा उसको। इस पैटर्न को कहते हैं Ikat, ठीक है। ये देखिए दिखा है, the resist dyeing on yarn is repeatedly applied before the cloth is woven. मतलब क्या करेंगे, पहले जो धागा होता है यार्न को ही बाँध दिया जाएगा और कलर में डुबाया जाएगा, फिर उसके बाद जब पैटर्न बन जाएगा उसके बाद उसका कपड़ा बनाया जाएगा। इस प्रोसेस को कहते हैं हम Ikat, ठीक है। ये भी हैंडीक्राफ्ट और मेजरली कहाँ देखा जाता है, तेलंगाना, उड़ीसा, गुजरात और आंध्र प्रदेश में, ठीक है गाइस, समझ में आया। नेक्स्ट देखते हैं Kalamkari, बहुत इंपॉर्टेंट है Kalamkari, ये पहले भी एक बार UPSC इस पे क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है, 2014 या 15 में पूछा था, आप लोग देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। काला, ये पूछा था Kalamkari प्रिंट कहाँ है, कला कहाँ की है, तो सीधा सीधा पूछा था आंध्र प्रदेश की, ठीक है, ये रहा आंध्र प्रदेश की ये कला, इंपॉर्टेंट है। अच्छा ये क्या होता है, हैंड प्रिंटेड और हैंड ब्लॉक प्रिंटेड क्लॉथ होते हैं, कॉटन के होते हैं, ठीक है। कॉटन पे के कपड़े पर हैंड से पेंटिंग की जाती है और डिज़ाइन बनाए जाते हैं, और या फिर कोई ब्लॉक होते हैं उससे बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक आर्ट है हैंड पेंटिंग की, जो वेजिटेबल्स कलर और इनको यूज़ करके बनाई जाती है। अच्छा एक चीज़ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, tamarind pen, एक इमली की डंडी से बना हुआ पेन यूज़ किया जाता है, उसकी मदद से ये पूरा का पूरे डिज़ाइन बनाए जाते हैं, ठीक है। ये आप डिज़ाइन देख सकते हैं, ये Kalamkari, ये जो है देखिए tamarind pen है इसके हाथ में, इस बंदे के हाथ में, और ये डिज़ाइन बना रहा है, पेंट कर रहा है कपड़े के ऊपर, तो इसको कहते हैं हम Kalamkari प्रिंट, ठीक है गाइस। नेक्स्ट देखते हैं Batik Art. Batik Art क्या होती है, ये भी एक तरह से resist dyeing आर्ट है, ठीक है, क्लॉथ के ऊपर। इसमें क्या होता है, वैक्स का यूज़ किया जाता है। वैक्स क्या होती है, मोम, एक तरह की मजबूत मतलब पक्की मोम होती है, उसका यूज़ किया जाता है। ये देख रहे हैं आप, ये एक मतलब पेन है, इसमें क्या होता है, ऊपर से मोम फिल की जाती है और ये जो निप है, यहाँ पर ये जो निप है, इस निप से ये मोम निकलती है और ये पूरा पैटर्न बनाया जाता है, ठीक है। अब क्या करा जाएगा, इस पूरे मोम से जो पैटर्न बन रहा है, ठीक है, ये जो पैटर्न है, इस पैटर्न पैटर्न बनाने के बाद इस क्लॉथ को कलर में डुबाया जाएगा और इस तरीके से बन के आ जाएगा। सपोज कीजिए इसको ये सा इन्होंने पैटर्न बनाया और उसके बाद बनाने के बाद इसको ब्लू कलर में डुबा दिया, तो ये इस तरीके से पैटर्न बन के आया, ठीक है गाइस। तो ये होता है जिससे मोम जो होता है उस पर कलर एब्जॉर्ब नहीं होता और वो परमानेंट होती है, ठीक है, उस तरीके से ये होती है Batik Art.
वन एंड में, ठीक है, ये देखिए one end of the fabric is permeated with the molten wax and then dye. एक तरफ ही बनाया जाता है, फिर दूसरी तरफ वो मतलब कि दूसरी तरफ नहीं होता, एक तरफ ही बनाया जाता है और इसको कलर उसमें डुबा दिया जाता है कलर के अंदर और ये पैटर्न बन जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश और वेस्ट बंगाल में ये फेमस है ये Batik Art, ठीक है। Batik मतलब याद रखिएगा, Batik Art वैक्स से रिलेटेड है, है तो ये भी टाई एंड डाई वाला, मतलब कि सॉरी टाई एंड डाई नहीं है, इसमें बांध नहीं रहे कपड़े को, ये है रेजिस्ट, ये भी रेजिस्ट करने वाली है क्योंकि कलर को मतलब एब्जॉर्ब नहीं करती है उस पैटर्न पे जहाँ पर वैक्स का यूज़ किया जाता है। अच्छा, मेनली ये जो है ना, अगर वर्ल्ड लेवल पे देखा जाए तो इंडोनेशिया, ठीक है, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की आर्ट है ये, इंडोनेशिया में बहुत फेमस है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। वर्ल्ड लेवल पे देखा जाए तो इंडोनेशिया में है और इंडिया लेवल पे देखा जाए तो मध्य प्रदेश और वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट देखिए Jamdani, बहुत फेमस आर्ट है ये, जो क्लॉथ की वुवन Jamdani कपड़ा बहुत फेमस है। ये होता है muslin. muslin पे क्या जाता है तो सबसे पहले देखिए muslin क्लॉथ कौन सा होता है। muslin क्या होता है, कुछ नहीं होता, कॉटन ही होता है, कॉटन का ही फैब्रिक होता है, लूजली वुवन, ठीक है, मतलब जो धागे होते हैं उसको लूजली बुनकर बनाया जाने वाला जो कॉटन का क्लॉथ होता है उसको कहते हैं muslin, ठीक है, बड़ा ही मुलायम और नरम होता है, ठीक है। अच्छा, इसको जो Jamdani प्रिंट होता है वो कैसा होता है, ये ओपेक पैटर्न बनाया जाता है ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड। अब ये देखिए, ये इस इमेज से समझिए, ये एक कपड़ा है, ठीक है, muslin का कपड़ा है, ट्रांसपेरेंट है। ट्रांसपेरेंट कैसे, देखिए आप नीचे से इस लेडी का हैंड देख सकते हैं, नीचे से दिख रहा है ट्रांसपेरेंट। और ओपेक पैटर्न, ओपेक मतलब जिससे मतलब आर पर नहीं दिखता हो, ओपेक पैटर्न बनाया जा रहा है। ये ओपन पैटर्न ये लेडी जैसे कि डिजाइन कर रही है, ठीक है, ओपेक पैटर्न बनाया रही है हाथ से। तो ये होता है Jamdani कला, ठीक है। कॉटन होता है, जो लूजली वुवन कॉटन होता है, muslin होता है, और muslin के ऊपर ये पैटर्न बनाया जाता है और ट्रांसपेरेंट कपड़ा होता है, ठीक है, बहुत ही लूजली वुवन होता है तो इस वजह से ट्रांसपेरेंट होता है। तो ये है Jamdani. अच्छा, इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाह रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। Jamdani पहले ये देख लीजिए, Jamdani वेस्ट बंगाल में फेमस है इंडिया के अंदर। अच्छा, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, Jamdani जो आर्ट है इसको UNESCO intangible cultural heritage of humanity, इस आर्ट को intangible heritage of humanity, intangible heritage of world का दर्जा मिला हुआ है 2013 के अंदर यूनेस्को ने दिया है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आ सकता है ये स्टेटमेंट, तो याद रखिएगा। दूसरी, ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कहूँगा मैं, क्योंकि आपको कंफ्यूज कर सकती है। कैसे कंफ्यूज करेंगे, 2016 में बांग्लादेश को GI Tag मिल गया, इसके अंदर geographical indication मिल गया, ठीक है। geographical indication ये होता है कि ये बताया जाता है कि भाई इस कला की और इस पैटर्न की जो भी चीज़ होती है, सिर्फ कपड़ों में नहीं मिलता, हर चीज़ में मिलता है, खाने पीने की चीज़ में भी और भी बहुत सी चीज़ों में मिलता है, खिलौने वगैरह सब में। तो इससे पता चलता है कि इस जगह पर इस पैटर्न की या फिर इस कला की या फिर इस चीज़ की उत्पत्ति हुई थी, ठीक है।
तो मैं इसलिए बता रहा हूँ बांग्लादेश को GI Tag मिला है 2016 में, इसके लिए, Jamdani के लिए। तो इसलिए क्योंकि आपसे अगर स्टेटमेंट आ जाए ऐसी कि भाई भारत को टैग मिला हुआ है, तो क्या भाई हमें, हमारे वेस्ट बंगाल में तो होती है Jamdani आर्ट, ठीक है, और ये कला है वेस्ट बंगाल में, तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे और इसको राइट कर देंगे। पर याद रखिएगा GI Tag इंडिया को नहीं मिला हुआ है, बांग्लादेश को मिला हुआ है, तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। तो याद, इसलिए मैंने ये पॉइंट बताया बांग्लादेश से रिलेटेड ये, ठीक है। तो ऐसे स्टेटमेंट बन सकती है कि इंडिया को GI Tag नहीं मिला हुआ है और ये जो आर्ट है यूनेस्को इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज में आती है, ठीक है। ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी को कंटिन्यू करेंगे, Handicraft on Cloth को, इसमें कुछ, अ, जो आर्ट्स है रह गई है, ठीक है guys. Thank you for watching, share with other to expand knowledge, save time, save wild life and protect environment.